Hello friends, this is Nilopher Neha Khan और SHIKSHAALAYA में आपका स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे CTET के बारे में, CTET की फुल इंफॉर्मेशन लेंगे, CTET क्यों इम्पोर्टेंट है और कौन-कौन बच्चा CTET के लिए एलिजिबल है और CTET किसके थ्रू कंडक्ट किया जाता है या फिर CTET के बाद आपके पास क्या-क्या अपॉर्चुनिटी रहेंगी, तो ये सब हम डिस्कशन करेंगे इस वीडियो में। तो अगर आप नए हैं चैनल पे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा अगर आपको ये थोड़ी भी इंफॉर्मेशन अच्छी लगती है तो, और वीडियो को पूरी ज़रूर देखिएगा क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं डिस्कस करूँगी इसमें। तो चलिए शुरू करते हैं CTET के बारे में। देखिए CTET क्या है, CTET की फुल फॉर्म क्या है, सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट, ठीक है। अब ये लागू कब हुआ? ये लागू हुआ था 2010 में, 23 दिसंबर 2010 में मानव संसाधन एवं विकास मंत्रालय की एक अनुदेश घोषणा जारी की गई थी कि जैसे हम प्रोफेसर बनने के लिए, जो कॉलेज में प्रोफेसर होते हैं उनके बनने के लिए नेट क्लियर करते हैं, नेट का एग्ज़ाम क्लियर करते हैं, उसी प्रकार आप टीचर बनने के लिए एक एग्ज़ाम क्लियर करेंगे जिसे हमें, जिसे हमने कहा CTET, ठीक है, जिसका नाम था CTET. अब ये CTET से जो 2010 से पहले के जितने भी टीचर्स थे, जितनी भी भर्ती थी, मतलब तेईस दिसंबर, ओ सॉरी, तेईस अगस्त दो, तेईस अगस्त 2010 को ये घोषणा जारी करी, उससे पहले जितने भी टीचर्स थे उनको, उनकी जो ज्वाइनिंग होती थी वो ऐसे ही हो जाती थी बिना, विदाउट किसी एलिजिबिलिटी टेस्ट के। लेकिन 2010 के बाद ये एलिजिबिलिटी टेस्ट सभी राज्यों के लिए कंपलसरी कर दिया गया और सभी को ये, सभी को इसे मानना पड़ा, ठीक है। तो CTET, देखिए CTET में हमारे दो पेपर होते हैं, पेपर वन और पेपर टू, ठीक है। पेपर वन की क्या एलिजिबिलिटी होती है? पेपर वन में हमारा होता है फर्स्ट टू फिफ्थ तक के लिए आप टीचर बन सकते हैं। अब इसकी एलिजिबिलिटी क्या होती है, ट्वेल्थ में आपके 50% मार्क्स होने चाहिए, दूसरा आपको 2 ईयर डिप्लोमा होना चाहिए आपके पास। और यही हम बात करें पेपर टू के बारे में, तो पेपर टू में हमारा सिक्स्थ से एट्थ तक के लिए आप टीचर बनते हैं, जिसे हम टीजीटी टीचर कहते हैं, ठीक है, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर। इसमें आपका ग्रेजुएशन विद 50% मार्क्स, ठीक है, 50% मार्क्स से आप ग्रेजुएट होने चाहिए, प्लस बीएड और डिप्लोमा।
देखिए, जिनके पास जो बीएड होते हैं वो ग्रेजुएशन करने के बाद बीएड करते हैं, लेकिन ये बीएलएड ये चार साल का कोर्स होता है, जैसे आपकी इंजीनियरिंग वगैरह होता है, मतलब ट्वेल्थ के बाद ही आप एडमिशन ले लेते हैं। तो ये जो बीएलएड होता है ये आपका ट्वेल्थ के बाद ही होता है। ये ये बीएलएड चार साल का होता है, जिसमें कि आपकी ग्रेजुएशन भी इंक्लूड होती है इसके अंदर, ट्वेल्थ के बाद ही होता है, ठीक है। तो ये पहले क्या था, पहले ये दोनों आ, मतलब जो बीएड वाले बच्चे थे उन बच्चों के लिए सिर्फ पेपर टू ही एलिजिबिलिटी थी उनकी, लेकिन अभी थोड़े टाइम पहले से बीएड वाले दोनों ही पेपर दे सकते हैं और दोनों ही टीचर बन सकते हैं, मतलब पीआरटी टीचर भी बन सकते हैं, प्राइमरी लेवल टीचर और टीजीटी ट्रेन ग्रेजुएट टीचर, ठीक है, दोनों ही बन सकते हैं। अब यहाँ पर बात करें कि इसके सब्जेक्ट्स के बारे में, तो सब्जेक्ट्स के बारे में बात करें तो सबसे जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है वो होता है इसका सीडीपी एंड एजुकेशनल साइकोलॉजी। देखिए, ये सिर्फ तीस मार्क्स का आता है, लेकिन इसका सिर्फ ये तीस मार्क्स ही नहीं है इसके। फिर हमारा जो दूसरा सब्जेक्ट होता है हिंदी, इंग्लिश, ईवीएस और मैथ्स, ये हमारा पेपर वन का सिलेबस है। हम्म तो मैं इसे इम्पोर्टेंट इसलिए बता रही थी क्योंकि 15 मार्क्स की तो इसमें आ, आपका आता है हिंदी, जैसे व्याकरण हो गया, पैसेज हो गया, ये सब। लेकिन जो 15 मार्क्स का आपका आएगा ना, 15 नंबर का जो आती है वो पेडालॉजी होती है, जो कि आप सीडीपी और एजुकेशनल साइकोलॉजी में ही पढ़ते हैं। सेम चीज इसके साथ इंग्लिश में भी 15 नंबर का आपका पैसेज और ग्रामर वाला सेक्शन होगा, दूसरा 15 नंबर की आपकी पेडालॉजी होगी। सेम चीज ईवीएस में, ईवीएस में भी 15 नंबर की सब्जेक्ट कंसर्न होगा और 15 नंबर का आपका पेडालॉजी। मैथ्स में भी सेम होगा। लेकिन हम बात करें पेपर टू के बारे में, तो पेपर टू में आपके ये दो सब्जेक्ट नहीं होते, ये दो सब्जेक्ट नहीं होते। उसमें आपको सिर्फ और सिर्फ सब्जेक्ट कंसर्न दिया जाता है। सब्जेक्ट मतलब जैसे टीजीटी, टीजीटी एसएसटी मतलब सोशल साइंस के टीचर बन सकते हैं, या टीजीटी मैथ्स एंड साइंस। तो इसमें क्या होता है, ये ये तीन एग्जाम्स तो, ओ, तीन सब्जेक्ट तो आपके सेम रहते हैं पेपर टू में, लेकिन यहाँ पर आपका सिक्सटी मार्क्स का, जैसे आप एसएसटी बैकग्राउंड से हैं तो सिक्सटी मार्क्स का आपका सामाजिक विज्ञान आएगा या फिर सोशल स्टडीज कह लीजिए, जिसमें कि ट्वेंटी मार्क्स की आपकी पेडालॉजी होगी और फोर्टी मार्क्स का आपका सब्जेक्ट कंसर्न होगा। और यही टीजीटी मैथ्स एंड साइंस के बारे में बोले तो उनमें क्या होता है, उनमें भी सेम प्रोसेस होगा कि यहाँ पर ईवीएस की जगह उनका 30 मार्क्स का साइंस आएगा और 30 ही मार्क्स की उनकी मैथ्स आएगी, ठीक है। और इसमें भी ट्वेंटी थर्टी मार्क्स की आपकी पेडोलॉजी होगी, क्योंकि इसमें फोर्टी थर्टी मार्क्स में से साइंस में जब आप पेपर टू के लिए करते हैं तो फिफ्टी मार्क्स की, वो फिफ्टीन मार्क्स की आपकी पेडोलॉजी होती है और फिफ्टीन मार्क्स की ही मैथ्स में पेडोलॉजी होती है, ठीक है। तो अब बात करें इसके टाइम की, तो देखिए ये हमारे टोटल मार्क्स जो होते हैं वो 150 होते हैं, ठीक है। टोटल 150 मार्क्स होते हैं और टाइम भी हमें इतना ही मिलता है, यानी 150 मिनट्स, 150। तो आप इससे आइडिया लगा सकते हैं कि एक क्वेश्चन के लिए आपको एक मिनट मिलता है, लेकिन जैसे आपको शीट भी फुल फुल फिल करनी होती है तो उसके लिए आपको टाइम मैनेजमेंट करना होता है, इसीलिए प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है। अब देखिए साल में दो बार होता है ये एग्ज़ाम, ठीक है, साल में दो बार होता है। जैसे इस बार का जो है एग्ज़ाम वो फिफ्थ जुलाई 2020 का है। और अब बात करें इसके बारे में कि सीडीपी सेक्शन इतना इम्पोर्टेंट, थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं सीडीपी सेक्शन के बारे में। देखिए सीडीपी सेक्शन और एजुकेशनल साइकोलॉजी वो हर सब्जेक्ट में आती है पंद्रह नंबर की। तो अगर आप सिर्फ और सिर्फ सीडीपी और पेडालॉजी पे फोकस करते हैं तो 99% आप 110 मार्क्स प्लस से ही पास आउट होंगे। क्यों? क्योंकि देखिए अगर आप देखेंगे तो 90 मार्क्स की तो सिर्फ और सिर्फ आपका पेडालॉजी ही आती है। जब 90 मार्क्स पेडालॉजी में कवर हो रहे हैं और थर्टी, थर्टी मार्क्स आपके हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज में आ गए, ठीक है, 30, तो ये मानिए 120 में से अगर आप ऑन एन एवरेज अच्छी प्रिपरेशन करेंगे तो 110 के अराउंड आपके मार्क्स आ सकते हैं। तो इसीलिए मैं सलाह यही देती हूँ कि आप अपने फोकस जो रखें वो पेडालॉजी और सीडीपी पर रखें, ताकि वहां पर अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे तो CTET क्लियर करने से आपको कोई नहीं रोक सकता। CTET क्वालिफाई करने के बाद आप एक टीचर बन सकते हैं, क्वालिफाइड सर्टिफाइड टीचर, ठीक है। इससे पहले आपको जो एक तरीके से ये आपका सर्टिफिकेट है कि आप टीचर बन चुके हैं और आप किसी भी गवर्नमेंट स्कूल, स्कूल में अप्लाई कर सकते हैं इसे करने के बाद। दूसरी चीज़, आप किसी भी प्राइवेट स्कूल्स में अप्लाई कर सकते हैं इसे क्वालिफाई करने के बाद। और बहुत सारे बेनिफिट हैं, तो CTET तो ज़रूर निकालना चाहिए। और हमारे चैनल पे CTET से रिगार्डिंग चैप्टर वाइज सीरीज़ चल रही है, जिसमें मेरी कोशिश यही रहती है कि आपके कॉन्सेप्ट क्लियर किए जाएं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो या फिर यूज़फुल इन्फॉर्मेशन हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें ताकि जिन तक ये इंफॉर्मेशन पहुंचनी चाहिए उन तक ये पहुंच सके। Thank you.